आज हम एक ऐसे विषय पर विचार कर रहे हैं जिसने पीढ़ियों से मन को आकर्षित किया है, क्या समय यात्रा वास्तव में संभव है? जैसे ही हम इस दिलचस्प अवधारणा से जुड़े सिद्धांतों, विज्ञान और बहस का पता लगाते हैं, इसमें शामिल हों। विज्ञान में गहराई से जाने से पहले आइए देखें कि कैसे समय यात्रा ने फिल्मों, टीवी शो और किताबों में हमारी कल्पना को कैद कर लिया है। बैक टू द फ्यूचर जैसे क्लासिक से लेकर इंटरस्टेलर में दिमाग झुका देने वाले कथानक तक हम हमने समय यात्रा की अनगिनत व्याख्याएं देखी हैं। लेकिन विज्ञान क्या कहता है? समय यात्रा को समझने के लिए हमें पहले उन सैद्धांतिक ढांचों का पता लगाना चाहिए जो इसे रेखांकित करते हैं। हम Einstein के सापेक्षता के सिद्धांत द्वारा प्रस्तावित जुड़वां विरोधाभास पर चर्चा करेंगे, जो उच्च गति पर समय के फैलाव का सुझाव देता है। इसके अतिरिक्त हम की अवधारणा पर बात करेंगे वर्महोल, जो सैद्धांतिक रूप से समय और स्थान में विभिन्न बिंदुओं को जोड़ सकते हैं। समय यात्रा चर्चाओं में सबसे बड़ी बाधाओं में से एक दादाजी विरोधाभास है। क्या आप समय में पीछे जा सकते हैं और गलती से अपने दादा दादी को मिलने से रोक सकते हैं? हम विभिन्न सिद्धांतों का पता लगाएंगे जो इस विरोधाभास को हल करने का प्रयास करते हैं, जैसे समानांतर ब्रह्मांड और यह विचार की घटनाएं पूर्व निर्धारित हैं। हालांकि सिद्धांत आकर्षक हैं, व्यवहारिक चुनौतियां प्रचुर हैं। हम समय यात्रा के लिए भारी ऊर्जा आवश्यकताओं, वर्महोल की स्थिरता और अस्थायी लूप बनाने की क्षमता की जांच करेंगे। ये केवल डेलोरियन में कूदने के बारे में नहीं है, विचार करने के लिए और भी बहुत कुछ है। माने या न माने, वास्तविक दुनिया के कुछ प्रयोगों ने समय के फैलाव की संभावना का संकेत दिया है। हम प्रसिद्ध हाफेल कीटिंग प्रयोग और तेज गति वाले हवाई जहाजों में परमाणु घड़ियों से जुड़े कम ज्ञात लेकिन आकर्षक प्रयोगों को देखेंगे। समय यात्रा केवल भौतिकी के बारे में नहीं है, ये नैतिक और दार्शनिक प्रश्न भी उठाती है। हम अतीत को बदलने के परिणामों, स्वतंत्र इच्छा की अवधारणा पर विचार करेंगे और क्या ऐतिहासिक घटनाओं का अवलोकन करने से उनके परिणाम बदल सकते हैं। जैसा कि हम समय यात्रा के दायरे में इस यात्रा को समाप्त करते हैं, एक बात स्पष्ट है, जबकि विज्ञान मनोरम है और सिद्धांत दिलचस्प हैं, समय यात्रा एक काल्पनिक सीमा बनी हुई है। अवधारणा ब्रह्मांड की हमारी समझ को चुनौती देती है और हमें सीमाओं का पता लगाने के लिए प्रेरित करती है हमारी कल्पना का। समय यात्रा पर आपके क्या विचार हैं? हमें नीचे टिप्पणी में बताएं। अधिक विचारोत्तेजक सामग्री के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। अगली बार तक सर थॉमस हस्ताक्षर कर रहे हैं। यदि आपने इस वीडियो का आनंद लिया है तो अधिक दिमाग झुकाने वाले विषयों के लिए हमारी प्लेलिस्ट देखें और अपडेट रहने के लिए घंटी आइकन को दबाना याद रखें। देखने के लिए धन्यवाद।